बोचहा सीट पर उपचुनाव और भी दिलचस्प होता जा रहा है। वीआईपी और बीजेपी आमने सामने है। आरजेडी अमर पासवान के सहारे है तो अब आरजेडी के लिए मुसीबत खड़ी हो गई है। आरजेडी के साथ गठबंधन में Congress ने भी अपना उम्मीदवार उतार दिया है। Congress ने तरुण चौधरी को अपना उम्मीदवार बनाया है और ऐसे में यह मुकाबला जो है अब चार लोगों के बीच हो गया है और इन चार लोगों के बीच में आखिर कौन जीत का सेहरा पहनता है और कैसे गठबंधन जो है वो फिर से टूटता हुआ दिख रहा है आरजेडी और Congress के बीच, ये समझिए आप। Bihar विधानसभा की बोचहा सीट पर होने वाले उपचुनाव को लेकर लगातार सरगर्मियां बढ़ती जा रही हैं। बीजेपी, राजद और वीआईपी के बाद अब Congress ने भी अपने उम्मीदवार को मैदान में उतार दिया है। तरुण चौधरी को Congress ने बोचहा विधानसभा उपचुनाव में उम्मीदवार बनाया है। तरुण चौधरी की भले ही कोई राजनीतिक बैकग्राउंड नहीं हो, लेकिन युवाओं की एक अच्छी खासी टोली में पकड़ रखने वाले माने जाते हैं। Congress के प्रत्याशी तरुण चौधरी इससे पहले राजद और जन अधिकार पार्टी में भी रह चुके हैं। ऐसे में कुछ खास जगह पर इस पर विधानसभा क्षेत्र में पकड़ रखते हैं, जो खेल बिगाड़ देने में अहम रोल अदा करता है। चूंकि राजद और अन्य सभी राजनीतिक दल अपने अपने तरीके से अपने उम्मीदवार पर भरोसा जताकर सभी जीत के दावे के लिए आश्वस्त हो रहे हैं, ऐसे में यह कह देना गलत नहीं होगा कि तीन पार्टी के बाद चौथी पार्टी का मैदान में उतरना अब पूरे उपचुनाव को और दिलचस्प बना दिया है। आज नामांकन की आखिरी तारीख है और Congress के उम्मीदवार अपना नामांकन दाखिल करेंगे। इसमें प्रदेश नेतृत्व के कई बड़े चेहरे भी शामिल हो सकते हैं। वहीं दूसरी ओर जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो पप्पू यादव भी Congress उम्मीदवार के पक्ष में प्रचार प्रसार करेंगे। ऐसे में कहा जा सकता है कि कुछ खास जगहों पर Congress प्रत्याशी असरदार रहेंगे। चुनाव प्रचार में अब खासा मायने रखा जाएगा कि किन किन पार्टियों के कौन कौन से नेता क्या कुछ भरोसा जनता को देते हैं और अपने उम्मीदवार के पक्ष में वोट इकट्ठा करने में कामयाब होते हैं। लेकिन चार प्रमुख पार्टियां, जिसमें से एनडीए समर्थित दो पार्टी बीजेपी और वीआईपी अलग अलग उम्मीदवारों के साथ मैदान में है, तो राजद और Congress भी अलग अलग उम्मीदवार के साथ बिगुल फूंक दिया है। बता दें कि बोचहा विधानसभा क्षेत्र के विधायक मुसाफिर पासवान का निधन 24 नवंबर को हो गया था। नई दिल्ली के गंगाराम अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था। वे कई महीनों से बीमार चल रहे थे। बोचहा विधानसभा का उन्होंने दो बार प्रतिनिधित्व किया है। गौरतलब है कि पिछले विधानसभा चुनाव में यह सीट गठबंधन के वीआईपी को मिली थी। मुसाफिर पासवान विधायक बने थे। उनके निधन से यह सीट खाली हुई थी, लेकिन पारंपरिक सीट होने के चलते बीजेपी ने अपने प्रदेश महामंत्री बेबी देवी को बोचहा सीट पर उम्मीदवार बना दिया, जिससे वीआईपी चीफ मुकेश सहनी नाराज हो गए, क्योंकि वीआईपी की सीट होने के कारण मुसाफिर पासवान के बेटे अमर पासवान को वहां से उम्मीदवार होना था। इस बीच राजद ने अमर पासवान को अपने टिकट पर चुनाव लड़ने की रजामंदी दे दी और अमर पासवान राजद में शामिल हो गए। अमर पासवान के राजद में शामिल होने से मुकेश सहनी को एक और झटका लगा, जिसके बाद मुकेश सहनी ने राजद नेता रमई राम की बेटी डॉक्टर गीता कुमारी को वीआईपी पार्टी से टिकट देकर अपना उम्मीदवार बना लिया। आज नामांकन का आखिरी तारीख है। 25 मार्च को नामांकन के पत्रों की जांच होगी और 28 मार्च तक नामांकन पत्र वापसी की अंतिम तिथि होगी। 16 अप्रैल को मतगणना होगी।